पेहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes YouTube चैनल में सबी सात्यों एक बार जल्दी से लाइक कर दें और वीडियो को सेर कर दें दोस्तों ठीक है चलिए स्टार्ड हो चुका है आज का इसेशन और आपको जितने भी हमारे TGT PGT वाले सात्य है या फिर Master Kader वाले सात्य हैं दोस्तों KBS वाले सात्य हैं सभी लोग आ चुके हैं तो जल्दी से एक बार वीडियो को लाइक करें और सेर कर दें अपनी सात्यों तक ठीक है यहाँ पर आज हम आपको बता दें कि दोस्तों एक कोर्स स्टार्ड हो चुका है हिंदी साहित का नया बैच स्टार्ड हो चुका है जिसमें आप हिंदी को बहुत ही बड़िया तरीके से पढ़ सकते हो हिंदी को सुरुवात से पढ़ सकते हो ठीक है आप TGT-PGT की तयारी कर रहे हैं KBS, LTE, DSS भी आधी एक्जाम तयारी कर रहे हैं बारा महिने के लिए पंदरा सो में बारा महिने दोस्तों इसमें पढ़ सकते हैं ठीक है और जिन्वी साहित्यों को नोट्स मंगवाना हिंदी साहित के ये हिंदी भासा, देवनांगरी लिपी, हिंदी साहित का इतियास लेकर किस्रोत, आदिकाल, भक्तिकाल रितिकाल, भारतेंदुयोग, दुवेदी, छायवाद, प्रगतिवाद इस प्रकार से अगर आपको नोट्स मंगवाना है तो आप नीचे लेके नमबरों पर संपर कर सकते हैं दोस्तों हैना ये पूरे नोट्स आपको आपके बाई पोस्ट आपके भिजवाए जाएंगे तो जिनको जिन्वी सात्यों को ये नोट्स मंगवाना है टिर्की नोट्स बढ़िया नोट्स हैं ठीक है वो मंगवा सकते हैं आज का प्रशन है कि तुल्सिदास की भक्ति किस भाव की है एक सरल क्वेस्टन से शुरुआत एक वड़िया क्वेस्टन से शुरुआत यहां पर हो चुकी है तो जिन्दी से लाइक करके सेर जरू कर दो दोस्तों तुल्सिदास की भक्ति आपको चैन करना है किस भाव की मानी जाती है अच्छा क्वेस्चन है सभी लोग बताएंगे दास भाव की है शमरपन भाव की है माधूर की है या फिर साख भाव की मानी जाती है यानि कि तुलशी दास की जो भक्ती है वो किस भाव की है बताएं जल्दी शेप और सभी को बताएं कि सर तुलशी दास की दास भाव की सूर बावन नमबर का क्वेश्चन है शबी लोग बावन नमबर के क्वेश्चन में चैन करेंगे लाइक करेंगे शबी लोग बताएंगे यहाँ पर तो बताईए क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर विद्यापती की पदावली किस भासा में रचित है पहाडी में मैतली मे अब दी में या फिर पिंगल में आपको पता है विध्या पती के बारे में आप जानते हैं जन्नोंने कीर्टी लता और कीर्टी पताका की भी रचना की थी दोस्तों जो कि अभध्त भासा में थी है ना और यहाँ पर आपसे कोश्चल पूछा गया है जलुदी से बताना है कबीर बाज भी कपोत भी पपीहा भी इसके रचनाकार कौन है इसके रचनाकार कौन है त्रेपन नमबर का क्वेश्चन है कबीर बाज भी कपोत भी पपीहा भी इसके रचनाकार कौन है त्रेपन नमबर का क्वेश्चन शबी लोग बताएंगे उत्तर यहाँ पर क्या हो आईगे लाइक कर दो जिनभी सातियों कोई है अपमें अड्वीशल लेना है, पंद्रा सो में बारा महिने के इसमें अड्वीशल ले सकते हो दोस्तों, निरंतर अध्यन कर सकते हो बारा महिने है ना, तो यहाँ पर आपका उत्तर ये धरम भीर, डाक्टर धरम भीर है ये, ठी परिवराजत राहुल सांक्रेत्याइन या स्पाल है या फिर अग्गे हैं शबी लोगों को चैन करते हुए आंगे बढ़ना है सेर भी करना है घुमक्र सास्त्र यात्रा बरत्य के लेखक कौन माने जाते हैं एक अच्छा क्वेश्चन बढ़िया सा क्वेश्चन आपसे पूचा गया चंगण नंबर का question पूछा गया दोस्तों चंगण नंबर में आप लोग क्या answer लगाएंगे क्या आपका right answer है तो गुमकर सास्प्रियात्रा बरत्त के जो लेखक माने जाते हैं वो लेखक हैं कौन है चंगण में राहुल सांकृत 10 यानि कि आपका जो बी नंबर है राहुल सांकृत 10 वो बिलकू सएई answer है राइट answer है ठीके चैन करना है अंगला question आपके लिए जोबाण पर लगामना होना जोबाण पर लगामना होना मुहावरे का सही अर्थ क्या है जोबाण पर लगामना होना मोहावरे का सही अर्थ क्या है इस पष्ट बादी होना अनावस्यक रूप से बोलना सदेव कठोर वचन कहना सरवत्र अपनी बाग तीमा देखाना 55 नमबर का क्वेस्चन और बहुत ही बढ़िया क्वेस्चन है एक बहुत ही बढ़िया ऐसे बोलते है कि जुबान उसके तो जुबान पर लगाम ही नहीं है ऐसे बोलते हैं तो जुबान पर लगाम ना होना मोहावरे का सही अर्थ क्या है 55 नमबर का क्वेस्चन है और देखते हैं कौन-कौन बजपन से 55 पर तीड चलाते है और चल गया है तीड कि सर अनावस्यक रूप से बोला यानी बी नमबर बी नमबर शही है कब्बे और काला पानी कहानिकार इसके कहानिकार कौन है कब्बे और काला पानी इसके कहानिकार बताना है और शेयर कर दो दोस्तों अपने मित्रों तक सभी साती है ना एक किलास रोज रात त्री नो वजे चलती दोस्तों आपकी live class चलती है, वड़िया class चलती है, कब्बे और काला पानी इसके रचनाकार कौन है, एक अच्छा question है, अखलेस हैं, उदाय प्रिकास हैं, सुयम प्रिकास हैं, निर्मल बर्मा हैं, कौन माने जाते हैं, और बढ़िया सा question है, 56 नंबर का question है, और आपका उत्तर कि सर कब्बे और काला, कब्बे और काला पानी, काला पानी इसर बड़ा निर्मल निर्मल लगता है, कब्बे को काला पानी कैसा लगता है, निर्मल निर्मल लगता है, तो निर्मल से निर्मल बर्मा, डी नंबर सही है, सर कटी लास उपन्यास के लेका कौन है, जल्दी से ब उपन्यास के प्रवर्तक कौन मान जाते हैं बाबू, देवकी नंदन खत्री गोपादाम गहमरी लज्जाराम महता या फिर इन मैंसे कोई नहीं प्रियंका कौर जी शबी लोग बताएंगे डिलम पटेल जी बहुत सारे सातियों ने एडवीसल ले लिया है नए बैच में आपको अगर एडवीसल लेना है तो अभी भी आप ले सकते हैं दोस्तो क्लासे स्टार्ड हो चुकी है नए बैच की सामको पांच बजे लाइब क्लासों के माध्यम से पढ़ाया जाता है सरकटीलास उपन्यास के लिए का क्वन है एक 57 नमबर का क्वेस्चन बहुत ही बड़िया क्वेस्चन पूचा गया उत्तर हो जाएगा की सर B नमबर लगा दो गोपाल राम गहमरी लगा दो जासूसी उपन्यास के प्रवर्तक है हिंदी प्रदीप के SSB संपादक का नाम क्या है बताए अंठावन नमबर का क्वेस्चन हिंदी प्रदीप जो की दोस्तों 1877 में 1877 में इसका प्रिकासन हुआ था है ना हिंदी प्रदीप और अपनने पढ़ा था इसकी ट्रिक बनाईती की सर प्रदीप के बाल भटा से भरत गए प्रदीप के बाल भटा से भरत गए तो प्रदीप से बनाता हिंदी प्रदीप और बाल से बनाता क्या बाल क्रश्न भट जिनका जन्म 1844 में हुआ था है ना भारतेंदु मंदल के सबसे वरेष्ट लेखा कमाने जाते हैं भी नंबर सही है भी नंबर आपका बिलको सही है जिसने इंद्रियों जिसने दोस्तों इंद्रियों को जीत लिया हो चैन करना है जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो वो बताना है इसमें एक सब्द क्या होगा जित्य अंद्रिय हो जाएगा योगी, रिसी, क्या हो जाएगा 69 नंबर का question है 69 में आपको चैन करना है बहुत ही बढ़िया question जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो तो शबी लोग बताएंगे उसे क्या कहेंगे उसके कहेंगे जित्य अंद्रिय यानि कि ये नंबर आपका बिल्कु सही है ये नंबर आपका right answer है ये नंबर बिल्कु सही है चौपट चपेट नाटक के लेखा कौन है 60 नंबर का question है self study classes ये वाला एप आपको डाउनलोड करना है self study classes 60 नंबर का question चौपट चपेट नाटक के लेखा कौन है 60 नमबर का क्वेस्चन है और उत्तर है कि सर किसोर किसोरी ने साब चौपट कर दिया रमेश कुमार जी किसोर किसोरों ने क्या कर दिया बोले सर किसोरी ने चौपट कर दिया किसोरी तो किसोरी लाल गोश्वमी हो जाएगा डी नमबर आपका जब उपमे में उपमान की संभावना प्रगट की जाए तो वहाँ कौन सा लंकार होता है सबी लोग चेहन करेंगे यहाँ पर बहुती बड़ीया कॉस्चन पूछा गया जब उपमे में उपमान की संभावना प्रगट की जाए तो वहाँ पर कौन सा लंकार होता है उपमा होता है, रूपक होता है दीपक होता है या पर उत्परेक्षा लंकार होता है अच्छा सा कॉस्चन आप से पूचा गया है सभी लोग बताएंगे इतना बड़ीया कॉस्चन इस से असन से आपको जुड़ी रहना अपने मित्रों को जुड़ी रहना है और 61 नंबर के कॉस्चन में बुलि सर 61 नंबर का उत्परेक्षा लंकार लगा दो D नंबर लगा दो यानि की D नंबर निबंद गद्दी की कसोटी है यह विचार किसका है निबंद गद्दी की कसोटी यह विचार किसका है स्योदान से चोहान का महावी पिरसाद दुबेदी का रामचन सुकली आपर हजारी पिरसाद दुबेदी का 62 में निबंद गद्ध की कस्वटी है ये विचार किसका है अच्छा question है दीप जी बताईए रेखा जी अमेश सिंग जी बिजय मतल जी निबंद गद्ध की कस्वटी है विचार किसका है 62 नंबर का question है और यहाँ पर आपका देखते हैं क्या नंबर जा रहा है यहाँ पर तो कौनार्क नाटक की रचना किसने की 63 नंबर का क्वेस्चन है सबी लोग बताएंगे अंजु यादाउ जी राजी जी सबी लोग बताओ रानी कौर जी कौनार्क नाटक ये इसके रचनाकार कौन है कौनार्क ये किसका नाटक है एक अच्छा सा क्वेस्चन पूछा गया सोहन स इंग जी तो शबी लोग मिलकर के बताएंगे 63 नंबर का उत्तर बताएंगे और उत्तर चला जाता है जगदीश चंद्र मातोर यानि कि आपका जो B नंबर है वो बिल्कुस सही है कोणार के नाटक की रचना की है जगदीश चंद्र मातोर ने B नंबर आपका correct और right answer है दोहा किस प्रकार का चंद्ध है दोहा किस प्रकार का चंद्ध है 64 नंबर के question में सम्मात्रेक है बिसम्मात्रेक है संस्कृत ब्रत है या पिर आर्देश म्मात्रेक है दोहा किस प्रकार का चंद्ध है एक अच्छा question है शबी लोग बताएंगे 64 नंबर के question में और सीधा answer जार प्रेम तरंग की रचनाकार कौन है प्रेम तरंग की रचनाकार कौन है राधा करशन है भारतेंदू है प्रेम घन है या फिर सिरी निवास है प्रेम तरंग यानि की 65 नंबर का कोस्चन शबी लोग बताएंगे प्रेम तरंग की रचनाकार कौन है अच्छा number question पूछा गया 65 नंबर पूछा गया आपसे और आपका उत्तर जाला है कि सर प्रेम तरंग यानि कि आपका उत्तर है भारतेंदू भारतेंदू यानि आपका जो b नंबर है भारतेंदू आपका right answer है b नंबर बिलकुँ सही है है ना प्रेम की तरंग तो बोली सर भा पूरा किस ने किया 66 नंबर का क्वेस्चन है सभी लोग सेयर कर दो अपने मित्रों को दोस्तों और इतना अच्छा सैसन आपको कहीनी मिलेगा सेल्फ इस्टेडी के लासे इस परिवार से सभी को जुड़ना है जो भी हमारे साथी TGT PGT वाले साथी हैं जो भी हमारे दोस्तों एल्टी ग्रेड वाले साथी है पंजाब मास्टर केडर वाले साथी है जिनको हिंदी साहित पढ़ना है रेगूलर अध्यन करना है वो सभी साथी जुड़ जाएं और देव की नंदन खत्री के अपूर पन्यास भूतनात को जो पूर करने वाले हैं उनके पुत्र दुरगा पर साथ खत्री है दी नंबर आपका बिल्कु सही है अग्य का बिलॉम क्या होगा अग्य का बिलॉम सरसट नंबर का क्वेस्चन मूर्ख है बिग्ग है अल्प है या फिर अनुज है अग्य का बिलॉम क्या हो जाएगा प्रियंका जी गुर्परीत जी शुनील कुमार जी अ जो यादाओ जी अग्य का बिलॉम आपको चेन करना है अग्य में बताना है अग्य का बिलॉम क्या है 67 नंबर के question में और आपका उत्तर है कि सर अग्य का जो बिलॉम होता है अग्य का बिलॉम होता है big big यानि b number आपका बिल्कु सही है अग का बिलॉम, बिग्ज होता है, बी नमबर आपका राइट है, कोप का सही बिलॉम सब्ड क्या है, कोप का 68 नमबर का question है, कोप का बिलॉम बता नहें, बहुत बढ़िया, बताए, बताए कमला कार्द जी, सुकुमार जी, शुश्मा जी, बतार रंजीत कुमार जी अमित जी जिन भी सातियों को नोट्स मंगवाना है अपने घर पर बहुती सरल भासा में बनाए गए दोस्तो और बहुती बढ़िया तरीके से ये नोट्स बनाए गए है कोप का सही बिलॉम सब्द क्या हो जाएगा 68 नंबर का क्वेस्चन है बहुती बढ़िया क्वेस्चन है कोप का बिलॉम होगा किरपा कोप का बिलॉम क्या हो जाएगा कोप का बिलॉम हो जाएगा किरपा यानि कि आपका जो ये नंबर है कोप का किरपा होता है बिलॉम पूछा गया तो किरपा आपको लगाना है श्योकुमार जी, शंदीब जी, अमर कांत किस उपन्यास का पात्र है? 69 नमबर का क्वेस्चन, अमर कांत किस उपन्यास का पात्र है? सभी साती लाइक करते हुए सेर जरू करिए दोस्तों, अमर कांत किस उपन्यास का पात्र है? गबन का है? रंग भूमी, कर्म भूमी या फि पूछा गया कि सर अमरकान्त जो है कर्म भूमी यानि C नमबर उपन्यास का पात्र है और ये प्रेमचंद के उपन्यास हैं C नमबर आपका बिल्कु सही है याद हो की ना याद हो संसमरण के लिखा कौन है? याद हो की ना याद हो मैंने आपको बताया था कौनसी फिल्म है वो कौनसी है काशिनाथ काशिनाथ वाली कौनसी फिल्म है घातक घातक फिल्म है न है न जिसमें बोलता है काशिनाथ तुम्हें याद हो की ना याद हो आज शे तुम मेरी गरप्त में काम करोगे कासिनाथ है ना तो याद हो की नायाद हो कासिनाथ कासिनाथ वी नंबर है ना वी नंबर कासिनाथ से आपका बिलकुँ सही है बिनुपद्य चले सुने बिनुकाना और कर बिनुकरा में कर बिधिनाना इस चौपाई में कौन सा लंकर है दीपा जी राजियू जी बताईए हीरो हंडा जी भी आ गए है गाली चले ये बहुत बढ़िया बताएं यहाँ पर शबी लोग बताना यहाँ पर अमिज सिंग जी जल्दी से लाइक करके सेर भी करना है निकीता जी बिनुपद चले सुने बिनुकाना और कर बिनुकर में करे बिदुनाना इसका अंसर चैन करना बढ़िया सा कॉस्चन पूछा गया 71 नंबर का कॉस्चन है सबी लोग कि सेर जरूर करियेगा 71 नंबर के कॉस्चन में और आपका उत्तर चला जाएगा कि सर यहाँ पर विभावना लंकार है कि बिना पद के चल रहा है बिना कान के सुन रहा है तो यहाँ पर जहाँ पर कारण न नहोते हुए भी कार हो कारण नहीं है फिर भी कार हो रहा है यानि कि विभावना लंकार हो जाएगा और जहां पर कारण है लेकिन कार नहीं हो रहा है यानि कि बहाँ पर कौईसा हो जाएगा कौईसा लंकार हो जाएगा जंदी से बताओ है ना पानी बिच्चे मीन प्यासी है ना पानी बिच मीन प्यासी पानी में मचली प्यासी है कारण है लेकिन कार नहीं हो रहा मतलब कौन सा लंकार हो जाएगा बहाँ पर बताओ किसान के रिचना कार कौन है 72 नंबर का question है कौन बताएगा रोली सिंग जी बताइगे राजकुमारी जी किसान के रचनाकार कौन है येक अच्छा क्वेस्चन है सरीता सरोज जी बहुत ही बड़िया क्वेस्चन है तो यहाँ पर बताईए अंजुयादव जी अनिल कुमार जी और उत्तर यहाँ पर क्या हो जाएंगे एकजाम आते रहेंगे जाते रहेंगे माया राम जी बिलको सही है है ना बुरिसर जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं है ना तो यहाँ पर 72 नंबर का क्वेस्चन पूछा गए आपसे किलिक करना है मैथी लगा दो बोले सर किसान ने मैथी वो ही है इस बार मैथी वो ही है मैथी तो मैथी से क्या हो जाएगा मैथी से मैथली शनगुप्त हो जाएगे ये नमबर बिलकुँ सही है ललेत ललाम की रचनाकार कौन है तेतर नमबर की क्वेस्चन है ये अलंकार गरंत माना जाता है क्वेस्चन आया था कि बताईए कोई सा अलंकार ग्रंथ नहीं है लोगों ने ललेत ललाम लगा दिया जबकि ये तो अलंकार ग्रंथ है तेहितर नंबर का क्वेस्चन सरभ जोज जी अराधना पाल जी बुल्डोजर वाबा जी बताईए यहाँ पर रजिनी जी शबी लोग बताओ ललेत ललाम के रिचनाकार कौन है उन्हेसे कितने साते जोनने सेल्फ इस्टेडी किलासेज का ये लोड़ करें और एक बढ़िया यहाँ यहां पर दोस्तो बहुती क्रमबध्य तरीके से अध्यन चाडू हो गया है न्यूव हो जाए है ना गले संकर विद्यारती रचित गांदी जी की जीवनी है तो बताओ एक क्वेस्चन कई बार आ चुका है कई बार आ चुका है रुन राजपुजी विश्वास मलिक जी शवारी शवी लोग बताएंगे विवे क्यादाओ जी अमिस्चिंग जी एक बार सेयर भी क कर दिया करो अपने मित्रों को Facebook पर सेयर कर दिया करो तोड़ा सा है ना तो यहां पर गए संकर विद्यारती रचित गांदी की जीवनी कौन सी है चोहतर नंबर का क्वेस्चन है चोहतर में आपको बताना है और चोहतर का शही आंसर हो रहा है कि सर गांदी जी विद्यारती अगर बिध्यार्ती गांधी तो नहीं बोलेंगे वो श्री लगाएंगे श्री बिध्यार्ती है तो श्री गांधी हो जाएगा यह नमबर सही हो जाएगा मैंने आपको कई बार बोला है कि एक बार क्या हुआ कि एक बच्चे का इंटर्व्यू के लिए सेलेक्षन हुआ और उससे केवाल इतना पूछा गया कि आपके देश का प्रधार मंत्री कौन है उसने सीधा बोल दिया नरेंद्र मोदी ये संसकार हैं इंटर्व्यू से सीधे बाहर प्रधार मंत्री देश का प्रधार मंत्री अगर आप नाम ले रहे हो तो तो थोड़ा सम्मान से नाम लीजिए स्रीमान नरेंद्र मोदी जी इस प्रकार से बोल शकते हुआ तो कभी-कभी आपके संसकार आपकी टॉन आपको नीचे गिरा देते हैं इसलिए संसकार और टॉन और बोलने का तरीका, आपका लहजा बोलने का लहजा, इसको अगर आप अच्छा रखोगे, इससे नुकसान नहीं होगा, इससे आपका फायदा ही होगा, है ना, तो यहाँ पर विध्यारती है, स्री लगाएगा, स्री गांधी लगाएगा, यह नमबर बिल्कु सही है, अकाल पुरुष चबी लोग बताओ, अकाल पुरुष गांधी किसने इस जीवनी की रचना की है, एक क्वेस्चन बताना है, जल्दी से बताइए, जस्मेल जी, दार्सू जी, रमा सर्मा जी, पूरम सर्मा जी, जनंद्र कुमार अग्गे, डाक्टर देवराज, या फिर प्रभाकर माचबे इसलिए तो मैं आपको बोलता हूँ, सम्मान, सम्मान की बात करते हैं, अगर आप सम्मान सीखते हो, सम्मान आपका नुकसान नहीं करेगा, आप दूसरे को सम्मान करते हो, सम्मान बापस आएगा, लोट कर आएगा, अगर आप सम्मान करना सीखते हो, सम्मान जानते हो, तो तो वो आपका नुकसान नहीं करेगा आपको उंचा ले जाएगा तो एक सीड़ी में आपको बता दे रहा हूं कि आप दूसरों का सम्मान करिए बापिस में आपको सम्मान मिलेगा आप दूसरों का अपमान करोगे उससे बड़ा अपमान आपको मिलेगा तो एक सीड़ी इसक कि आपको पता है कि आप स्वयम आपके सबसे बड़े दुसमन हो आप अपना भला चाहते ही नहीं हो अगर आज से आप लोग अपना भला चाहते हो तो दूसरों से सम्मान से बात करोगे आप अपना भला चाहते हो तो है ना सम्मान से बात करोगे क्योंकि आप जो देते हो बही आपको मिलता है है ना ये याद रखते हैं कौन रसबादी आलोचक कहे जाते हैं 76 नंबर का कॉस्चन है शबी लोग बताएंगे और लाइक करके सेर भी करना है ये आपसे पूचा जाता है 76 नंबर में उत्तर है आपका बी यानि की नगेंदर नगेंदर रसबादी आलोचक हैं बी नंबर आपका बिल्कुस है ये तुलसी दास को बुद्देव के बास सबसे बड़ा लोग नायक किसने कहा 77 नंबर का कोशचन है 77 नंबर की कोशचन में लाइक कर देना है सियर करना डाक्टर गिरियर्सं हजारी प्रसाद दुवेदी रामचन सोकलों नामबार्स हैं मैंने आपको बताया था एक बार कि जिंदिगी एक नाटक है उस पात्र के भूमिका में आप हमेशा कैसे उतरना है खरे उतरना है तो जिंदिगी के नाटक में आपका पात्र क्या है आपको कैसा अभी नहीं करना है उसको समझिए है ना तो यहाँ पर तुलशी रास को बुद्धिदेव के बाद सबसे बड़ा लोक ना एक किस ने कहा 77 नंबर का कॉस्चन है 77 नंबर के कॉस्चन में आपको बताना है और आपका उत्तर हो जाएगा गिरियर्सन यानि कि ये नंबर आपका बिल्कु सही है भारत भारती का प्रिकासन बर्ष क्या है दोस्तो 78 नंबर का कॉस्चन भारत भारती का प्रिकासन बर्स आपको बताना है 1910, 12, 14 यापर, 16 बताईए प्रमानसु जी, सुनीता, रानी जी, ममता जी सबी लोग बताएंगे Self-Study Classes का एप डाउनलोड करिए संसकार भी मिलते हैं बहुत अच्छी अच्छी चीजे भी आपको सीखने को मिलती है साथी अभीनाए दोस्तो अनुभावी आपको मिलते हैं अगर आप Self-Study Classes में ऐसा नहीं है कि Self-Study Classes में केबल आपको पढ़ाया जाता है किलास के दोरान अपने अनुभावी सेयर किये जाते हैं आपकी जीबन में बहुत ही महत्पुन हैं दोस्तों हैना भारत-भारती का प्रकाशन 1912 में हुए अब बी नंबर आपका बिलको चाहिए लहर में संकले सबसे लंबी कविता कौनसी है ये बताना 89 नंबर का क्वेस्चन बताना है जल्दी से बताया सोक की चिंता सेर सेह का सस्त्र समरपड़ पैसोला की प्रतिधनी और प्रलाइक की छाया हैना एक एकादवार दोस्तों आसिकों के लिए जरूर मुझे प्रेणा देना है हैना आसिकों के लिए एकादवार एकाद सेशन में मैं जरूर दूँगा क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे आपने देखे होंगे प्यार करने बाले देखे होंगे आसिक देखे होंगे हैना जो अपनी जिंदिगी पर खेल जाते हैं अपनी जिंदिगी को भी बरबाद कर देते हैं ऐसे भी लोग देखे होंगे आपने है ना तो लहर में संकले सबसे लंबी कविता कौनसी है 89 नंबर का question आपसे बताना है 89 नंबर में आपका उत्तर हो जाएगा प्रिलाई की छाया D नंबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा प्रिलाई की छाया में दोस्तो लहर में संकले सबसे लंबी कविता है प्रलै की चाया, डी नंबर, ठीक है, कोंसी भासा देवनांगरी लिपी में लिखी जाती है, बताइए जल्दी से 80 नंबर अनिल कुमार जी, देखो बहुत सारे लोग बोले सर, है ना, तो यहां पर देवनांगरी लिपी में कोंसी लिखी जाती है, वंगला, पंजाबी, या पिर गुजराती, बताइए, 80 नंबर का क्वेस्टन है, खुरेशी जी, चैन करिए, सीमा गुरिश्मा जी, कुमकुम यादो जी, 80 का क्वेस्टन सभी लोग बताएंगे, सरीता जी, बुल्डोजर बाबा, बुल्डोजर बाबा का बुल्डोजर चला है यहां पर, जांगरी डिपी में लिखी जाती है कौनसी, मराटी, शी नंबर, शुद्ध कविता की कोज, किस प्रकार की रचना है, शुद्ध कविता की कोज, काप संग्राय, निबंद संग्राय, कहानी संग्राय, या फिर इनमें से कोई नहीं, एक 80 नंबर का क्वेस्टन बताना है, च क्या हो जाएगा, 80 नंबर का क्वेस्टन है, और 80 में आपका राइट अंसर बताईए, क्या हो जाएगा, अनिल कुमार जी देखो बहुत बेचैन है, बोले सर किलास कब ले रहे आप, है ना, आप तो बता दो बस, है ना, तो यहाँ पर 80 नंबर का क्वेस्टन, और आपका उत्तर है, निबंद संग्राए, बी नंबर आपका बिलकुँ सही है, ठीक है, कोसी का घटबार रचना के लेखा क्वेस्टन है, कोसी का घटबार बताईए, शबी लोग बताईए, बहुत बढ़िया खुरेसी जी, है ना, तो कोसी का घटबार रचना के लेखा क्वेस्टन है और आपका उत्तर है शेखर जोसी बी नंबर कोशी का घटबार कोशी का घटबार अपने पढ़ाता ना भी कोशी का घटबार एक किसकी कहानी है एक कहानी है सेखर जोसी यानि बी नंबर करेक्ट और राइट आंसर है ठीक है साका मरग सब्द का परिया बाची बताना है जै गहनानंद दोस्तों पागल नहीं हुए गहनानंद साहित्यकार बन गए गहनानंद साहित्यकार बन गए और लोगों को प्रेणा दी उन्होंने उन्होंने लोगों को प्रेणा दी है है ना क्या बनके साहित्यकार बनके उन्होंने कभिताइं लिखी है गहना जिनका नाम दोस् चोटी चोटी बाते इनको अपनको समझना चाहिए दोस्तों है ना यहाँ पर साखा अम्रग सब्दे का पर्याय बाची क्या है 83 नंबर का क्वेस्चन है 83 नंबर में आपको बताना कि सरी बानर है बी नंबर आपका बिल्कु सही है भगवती चन बर्मा के किस्व पन्यास में गांधी बाद आतंक बाद शाम में बाद तीनों का चित्रन हुआ है तीनों का चित्र हुआ है किसमे 84 नंबर का question भूले विश्रे चित्रे तेड़े मिड़े रास्ते सभाई नचावत राम गुशाई या फिर चाणक तो जंदी से बताईए उत्तर क्या हो जाएगा शबी लोग बताना 84 नंबर का question है यहाँ पर और जंदी से बताईए क्या हो जाएगा राइट आंसर भगवती चनबर्मा के किस्व पन्यास में गांधी बाद आतंक बाद और साम बाद तीनों के चित्र मिलते है तो बताईए भगवती चनबर्मा के most important question है देवेंद्र जी है ना गायत्त्री जी 84 नंबर का question और उत्तर हो जाएगा कि से टेड़े मिले रास्ते लगा दो बी नंबर आपका right answer लगा दो दस्तक जिन्दिगी की है ना मोड जिन्दिगी की है ना ये दस्तक जिन्दिगी की आत्म कता इसके लेका क्वन है दस्तक जिन्दिगी मैंने आपको बताया कि अगर आपके अंदर प्रतिबा है तो प्रतिबा प्रतिब जिन्दिगी के अनुभाव भी और दोस्तो जिन्दिगी के लिए एक किलास भी आपके लिए लगाई जाती है एना ऐसा है अपना सेल्फ इस्टडी किलासे किसर जिन्दिगी के लिए बहुत ही दोस्तो जहां मैं खड़ा हूँ आत्मकता के लेक का क्वान है शबी लोग बताई यहां पर राइट आंसर चेहन करना राहुट चांकरित्याइन भ पिल्कुस सही है है ना भाई गती साप चचूंदर केरी लोकोक्ति का अर्थ क्या है भाई गती साप चचूंदर केरी लोकोक्ति का अर्थ क्या है साप और चचूंदर जैसा होना साप का चचूंदर जैसा होना दुविदा में पढ़ जाना या पर चचूंदर का साप हो जा 87 नंबर के question में ममता जी बताईए राणा जी विजय गुपता जी रिया बादरा जी नाक्टर रिंकी बर्मा जी 87 नंबर का question है इतना अच्छा question आप से पूछा गया तो आप चोके छके जरूर बरसाएंगे IPL खिर राना अभी चोके छके बरसाए जा रहे हैं 87 नंबर के question में और उत्तर चला गया कि सर ये दुविदा में पढ़ जाना यानि कि आपका C नंबर बिलकुँ सही है भाई गति साप चचुंदर केरी यानि दुविदा में पढ़ जाना C नंबर correct है लाहोर से लखना उत्तक क्या करना है संचमन के लेखकों ने कई बार मैंने आपको समझाय याद करवाया त्रिक भी बताई लंबी लंबी ट्रिक बताई हैं रमेज जी ममता जी सबी लोग बताएंगे दोस्तों है ना लोग पूछते कि सर इतना कहां से लाते हो आप इतना नुवाव कहां से लाते हो तो मैं उनको बताता हूँ कि मैंने गाउं में रहकर हल भी जोता है मैंने गाउं में रहकर मववी बीने है और मैंने गाउं में रहकर मजदूरी भी की है और आज यहां पर आकर आपको पड़ा भी रहा हूं साहित है है ना तब जाकि संसार का अनुभाव दोस्तों इतना गिरन हो पाता है कि गाउं का किसान कैसा रहता है गाउं में किस प्रकार की दोस्तों धारना रहती है और सहर में किस प्रकार की धारना रहती किस प्रकार की लोग रहते हैं बहुत सारा अनुभाव जब बटो रहा है तब जाके आपको इतनी सारी ट्रिक बता पाता हूं है ना तो लाहोर से लखनव तक प्रिकास बती पाल प्रिकास ही प्रकास करना लो निसर डी नंबर प्रकास बति पाल आपका डी नंबर साइए पंडित महाबी परसाद दुवेदी ने सराश्वति का शंपादन बताई है कभ किया था 89 का question आपको chain करना है like करके share भी करना है दोर्टों कोई काम मिरे लकड़ी بھی काटी है लकणी भी काटी है दोस्तों हल भी जोते हैं सब कुछ किया है तो यहाँ पर पंडित महावी परसाथ दुवेदी ने स्रश्वती का शंपादन कब किया 1903 में 1907 या फिर 1901 में तो बताइए बताइए यहाँ पर 502 नमबर का क्यास्चन है बहुत ही बढ़ीया क्योंस्तोंदी से बताइए और एक लाइक भी कर ना है रमेश जी रजना जी बताएं यहाँ पर गुलेरी जी द्वारा संपादित पत्र था समालो चक नांगरी नीरद शबीलो बताएं कुरेशी जी पटापट बताएं नांगरी जी भारत मित्र जी क्या हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर तो 90 नंबर का कॉस्चन है और 90 नंबर की कॉस्चन में आपका उत्तर हो जाएगा गुलेरी जी द्वारा जो संपादित पत्र है वो है दोस्तों समालो चक यह नंबर आपका बिल्कु सही है यह नंबर संदीब जी यह नंबर बिल्कु सही है ठीक है यहाँ पर आते हैं जिस सब्द का है ना महुआ नहीं जानते सर्च करो गूगल पे महुआ का पेड़ है ना महुआ का पेड़ सर्च करो आ जाएगा है ना जिस सब्द का कोई खंड प्रधान नहीं होता नहीं होता अपी तो उसका अन्य अर्थ निकलता हो उससे क्या कहते हैं उससे कौन सा समास कहते है 91 नमबर में बताओ कोई अन्य पद प्रधान हो तो ये तो आपको पताई है कि सर अन्य पद प्रधान यानि कि बहूब रही शमाश यानि कि आपका जो बी नमबर है वो बिलकुल शही है बी नमबर आपका बिलकुछ चाहिए दिग दर्शक में कौन सी संदी है दिग दर्शक में बताना है क्रशना जी पिंकी राजपूच जी मन्जू जी बानवे नमर का कोशन है संदीब जी भीरेंद्र जी निसा जी शभी लोग बताएंगे रंजना जी लाइक करके सेयर भी कर शबी शातियों को और संगर्श करना है मैं आपको बोलता हूँ एक ट्रिक देता हूँ कि इतनी पढ़ाई करिए इतनी पढ़ाई करिए जब तक दोस्तों अंदर से आबाज ना आ जाए कि अब बस जिस दिन इस आबाज आ जाएगी न उस दिन आपका सेलेक्शन पक्का हो जाएगा मैं बार-बार आपसे बोला हूँ आप लोग तो पढ़ते ही नहीं हो है ना बाहरे से आबाज आती कि अब बस ठीक है अंदर से आबाज आ जाए कि अब बस सेलेक्शन हो जाएगा मैं बता दिरा हूँ देख्दर्सक में कौनसी संदी है, 92 नंबर का question है, और 92 में आपका right answer चला गया, बुरिसरे बयेंजन संदी लगादो, D नंबर आपका right answer लगादो, प्रत्योत पन्नमती सब्द में कौनसा उपसर्ग है, 93 नंबर का question है, जिन भी सात्यों को लोट श मंगवाना। इंदी सायत क कि वो अपने घर मंगभा सकते हैं, दोस्तो, प्रत्योत पन्नि-मती सब्द में, कौन्सा उफ्सरग है, 93 नंबर का question, बहुती बढ़िया question है, प्रत्योत पन्नि-मती सब्द में, कौन्सा उफ्सरग है, ये question है, शबीन लोग बताएंगे, और आपका उत्तर क्या जा रहा है, क्या बताया प्रती है ना प्रत्योत पंडमती सब्द में उफसर्ग है प्रती यानि शी नंबर करेक्ट राइट अंसर है इसका रचना काल भी बताना एक कप्रकासित हुआ था पूनम जी बताईए फटाक से चैन करिए दा मौडर्न वर्नाकुलर लिट्रेचर अफ नादर्न हिंदोस्टान इसके रचना कार कौन माने जाते हैं शबी लोग बताएंगे और एक बार सेर भी कर दो फटापट से और उत्तर हो जाएगा इससर्दा मौडर्न एक ग्रियर्शन का है कब इसका प्रकासित हुआ था शबी लोग बताएंगे संचारी भावों की कुल शंक्या कितनी है संचारी भावों की संक्या 8, 9, 33 या फिर 36 शंक्या बताएंगे 95 नमबर का कौस्चन है बहुत ही बड़िया कौस्चन पूछा गया आप लोगों से कमेंटर जरूर करते रहिएगा सेर करते रहिएगा दोस्तो जल्दी से बताओ संचारी भावों की कुल शंक्या कितनी है आपका उतरा गया 33 तो 34 वचल नमक संचारी भावों बताओ किसने माना है फटा पड़ से बताइए राइट अंसर बताना है छावरन किसके योग से बना इतना अच्छा क्वेस्टन पूछा गया मंजा आ गया दोस्तो शेयर कर दीजे लाइक कर दीजे और निव एच स्टार्ड हो चुक है आज से 15 तारीक से आज एक क्लास हिंदी भासा के बारे में दोस्तो अपन पड़ चुके हैं जो भी हमारे साथ हैं जिनको भी अटबी सल लेना आज ही सेल्फ और स्टडी क्लासे इस वाला एप डाउनलोड करिए और दोस्तो छावरन ये कई बार पूछा गया है कि छावरन बताना है छावरन क किसके योग से बना है किसके योग से बना है चार विकल्प है चार में आपका राइट अंसर यहां पर क्या हो जाएगा पूनम जी अजित जी शबी लोगों का अंसर आ गया कि सर ये नंबर लगा दो ये नंबर आपका सही है ये नंबर आपका राइट अंसर है शा का उचान इस थान कौन सा है? 96 नंबर का कॉस्चन बहुत ही बड़िया कॉस्चन पूछा गया share करते रहे दोस्तो self study से इस पर बने रहे like करते रहे, share करते रहे चीक है? यहाँ पर साका उच्चान आपको बताना है और एक अच्छा कॉस्चन आप से पूछा गया बड़िया question पूछा गया like जरू करना है सबी साथ ही like करके जरू जाया करो इतने अच्छे session से आप जुड़ते हो जहां पर आपको मज़ा आता है और 40 minute आपको भी पता नहीं चलते कि शर कहां से चले गए ओपर से चले गए या नीचे से चले गए प्रेम सिंग जी तो आपका उत्तर है साका उच्चान स्थान कोईसा है 97 नमबर का question और उत्तर है तालू यानि B नमबर आपका सब्द है बकील किस बासा का सब्द है 98 बकील तो आप जानते ही है आप लोग भी बकील बनने होंगे कई लोग बकीलों से परिचेत होंगे बताओ बकील किस बासा का सब्द है बताइए क्या हो जाएगा यहाँ पर शही आंसर बकील किस बासा का सब्द है लाइक करिए जल दीशे सेल्फ इस्टडी किलासे इसका एप डाउनलूट कर लीजिए पंद्राशों में बारा महिने कोई नहीं देगा आपको इतना अच्छा कोई नहीं पढ़ाएगा और आपको पंद्राशों में बारा महिने दोस्तो दस हजार में बारा महिने बोलते है बोले दस हजार में चार महिने बस है ना कई लोग बोलते हैं कोर्स कंप्लीट हो गया एक बार उसके बाद नहीं पढ़ाएंगे यहाँ पर तो दो दो तीन तीन चार चार बार रिवीजन भी हो जाता है एक साल में है ना तो बकील किस भासा का सब्द है सुमन राजे बताना है जल्दी से बताएं सुमन राजे किस सब्दक से सम्बंदेत हैं एक अच्छा क्वं सेयर करते बने तो सेयर भी कर दिया करो आप लोग अपने बॉट्साब पर है ना Facebook पर Instagram पर सब जगा स्क्रीन सोट लेकर भी share कर सकते हो दोस्तों है ना सुमन राज ये किस सब तक से संबंदेत है 99 नंबर का question है और 99 नंबर में आपको बता है इसकी trick बताईती हमने कौन से सब तक की बताईती बताओ शबी लोग बताएंगे बताएं किसको पताई इसकी trick दिब्या पांडे जी शुचीन जी शुमन राज ये किस सब तक से संबंदेत है 99 नंबर का question है और उत्तर हुजाएगा चतोर्त यानि डी नंबर चतोर्त सब तक के ये से संबंदेत है डी नंबर आपका हजार भी लेते हैं सर बहुत बड़िया शंदीव जी है ना और हरी घास पर शंबर सीर्शक का बिसंकलन की रिचनाकार कौन है सो नंबर का question है और हरी घास पर शंबर एक अच्छा question पूछा गया तो बताएं चैन करिए और share भी कर दीजे दोस्तों अपने जिनको भी एड़िसर लेना है self study classes में वो ले सकते हैं एप डाउनलोट कर लो सभी शाती ठीक है जिनको भी notes मंगवान अपने घर पर एक सप्ता में आपके घर विजवाए जाएंगे दोस्तों notes speed post के माध्यम से सरीता जी विजय गुपता जी मन्जू जी हिंदी साहित के आप किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे PGT, PGT, LT grade, Punjab, Master grader, UK, LT है ना और दोस्तों हरियाना TET, HP, TET किसी भी एक्जाम की तयारी कर रहे 1st grade की हिंदी साहित के लिए हिंदी साहित के इतिहास के लिए आप notes मंगवा सकते हैं ठीक है विकास जी, बलजीत जी, जसमेल जी और हमारे जितने भी साती है वो सभी साती ये self study classes का आप डाउन्डोड करिए ये वाला self study classes ठीक है और दोस्तों हिंदी साहित का 15 सों में 12 महिने वाला ये course आप purchase कर सकते हो ठीक है देवनांगरी लिपी इस प्रकार के notes रहेंगे इंदी साहित का इतियास, आदिकाल, वक्तिकाल, रितिकाल दुबेदी योग, चायाबाद ठीक है और बहुत बढ़िया ठीक है, बहुत बढ़िया अराधना पाल जी, बहुत बढ़िया बिल्कुल सही है, ठीक है लाइक करिए, शेयर भी करिए अपने मित्रों को, और यहाँ पर देखते हैं यह कांग की निबंद इस प्रकार से ठीक है, और इनको दोस्तों जल्दी से बने रहें, लाइक शेयर करिए, अध्यन करिए, ठीक है